सब्सक्राइब टो यूट्यूब चानल और प्रेस बेल आइकन ते लेटेस्ट अपडेट्स टीबी एक्ट्रेस सेजल सर्मा ने सुक्रवार को कथी तौर पर आत्मात्या कर ली है पोलिस का कहना है कि उनके घर से सुसाइट नोट मेरा है सेजल सर्मा स्टार प्लस के सिरियल दिल तो हैपी है जी में आखरी बार नजर आय थी उन्होंने सिरियल में सिम्मी खोश लगा के दार निवाया था वह मुखे के दार की बहन की भूमिका में थी पुलिस इंस्पेक्टर संदीब कदम ने बताया कि सेजल सर्मा के घर से एक सुसाइट नोट मिला है जिसमें नेजी कारणों से खुद कुशी करने की बात लिखी है ये घटना सुक्रवार शुवकी है और बताया जा रहा है कि और डुप्रेशन में थी सेजल सर्मा मुंबई में मीरा रोड़ पुर्व के सिवार गार्डन परिसर इस्थीत रॉयल नेस्ट सोसाइटी में अपने दोस्तों के साथ रहती थी दिल तो हैपी है जी सेजल सर्मा का पहला टीवी सीरियल था और बताया जाता है कि ओ इसे लेकर बहुत उत्साहित थी ये सीरियल 2000 उन्हेस में आया था इससे पहले सेजल सर्मा वीओ और उसा फ्रेंड यéście ब्रैंड के लिए बिग्यापनों में अपना काम कर चुकी हैं बीवो के बिग्यापन में भी वू आमीर खन के साथ दिखी थी और उसा फैंस के बिग्यापन में रोहित सर्मा और हादिक पांडया के साथ भी दिखी थी इसके अलावा सेजल सर्मा आजाद परिंदे नाम की वेब सी रिद्म भी काम कर चुकी है उनका पहला भी ग्यापन मोटो रोला के साथ था सेजल सर्मा राजस्थान में उद्यपूर के रहने वाले थी और उन्हें डांच वो एक्टिंग काफी पसंद थी उनकी मौत पर आने टेवी कालाकारों ने भी दुख ब्यक्त किया है उनकी दोस्त और टेवी एक्ट्रेस मीरा देवस्थले ने अपने इस्ट्रग्राम एकाउंट पर सेजल सर्मा के शाथ तश्वीर शेयर करते हुए लिखा है सेजल तुम्हारी आत्मा को शांती मिले मेरी दोस्त ने आज अपनी जिन्दगी को खत्म करने का फैसला किया और मेरे लिए एक शर्मे जैसा है हमेशा मुस्कुराने और खुश रहने वारी लड़की डिप्रेशन में थी कास कि तुम किसी से इस बारे में बात करती और तुम्हारी मदद कर पाते तुम्हें मेरा प्यार और प्रातना है वहीं एक और टीबी एक्ट्रेस और सेजल शर्मा के दोस्त जैशमीन भशीन ने अपनी इंस्टेग्राम अकाउंट पर सेजल शर्मा के साथ सेर तश्मीर किया है उन्होंने लिखाए कि यकीन नहीं होता है कि तुम हमारे शाथ नहीं हो, एक उस मिजाज लड़की जिसके साथ होने से और रहुनक आ जाती है, सिब तुम जानती हो कि तुम कीन हालात से गुजर रही थी, कि तुमने अपने जान देने का फैसला किया, मुझे तुम्हारी पीछ्टा फुम्हारी जिसके से कैफ मुझे अटते हैं.